अगर आप धान की रुपाई कर चुके और अपनी धान की फल से अच्छा पैदावा लेना चाहते हैं एक पौदे से आप 25-30 कले लेना चाहते हैं अगर आप अपनी धान की फल से एक पौदे से 25-30 कले ले सकते हैं बहुती आसानी से और बहुती कम खर्चे में इसमें कोई ज्यादा खर्चा नहीं मातर 100 पर खर्चा आपका आने वाला है किसान भाई हो लेकिन अगर आप इस फौर्मूले का कारे करते हैं और जो मैं आपको सब्सक्राइब करता हूं कि आप अपने धान की फल से अच्छा पैदावार ले सकते एक पौदे से 25-30 के लिए आसानी से ले सकते हैं तो जो हमारे किसान भाई हमारे चनल पर पहली बार है सबसे पहले चनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे वीडियो को जा आठ साल का एक्स्प्रेंस में शेयर करतों आप लोगों के साथ तो किसनमीयो मैं आपको बताना चांगा कि मैं इस फॉर्मूले का करीत 3-4 साल से पीडियो कर रहा हूं और यह बहुत ही अच्छा रिजल्ट सब्सक्राइब बहुत ही अच्छा रिजल्ट दे रहा है और मैं लιο करने तो आध करके कि आपको ऐसा कौण सा कार है करना है तो किसंविगयो कोई ज्यादा बड़ा कार नहीं करना है । आप इसका लोग कर सकते है कर सकते हैं आपकी पसंद रुपाई कर ने के 15 दिनके बा compatible बीकर सकते हैं वे'S इसका ऊम्लीश का या उसका याप पहले चमुल कि आपको लेना है जिन्क लेना है 400 ग्राम और उसके साथ में किसरशन आपको यूर्या những लेना है 2 kg यह में एक एकड़ की डोज बतानों की समय आपको यह एक एकड़ में पिडियोग करना है 400 जिंग लेना उसके साथ में आपको 2 kg यूडिया लेना है इन दोनों का अच्छी तरीके से घोल बनाने के बाद करीव एक fullest लीटर long ये समय में घोल तरया करने के बाद आप इसका इस पर दीजिगा पहले पेपी करके आप इसकाड़ सकते खेटार कर अधन. कि मैंने इस पर चाहिए और हमारे जो फोटो सिंथेटिक की जो किरिया होती वह अच्छी हो जाती है और हमारे पत्तियां पीली पड़ जाती है